एश के हर घर में बच्चे, बूड़े, जबान, सभी की जुबान पर यही सवाल था कि कोरोना की वैक्सिन कब आएगी तो अब कोरोना की वैक्सिन आ गई है बहुत कम समय में आ गई है, अब से कुछी मिनिट बाद भारत में दुनिया का सबसे बड़ा टीका करम भ्यान शुरू होने जा रहा है मैं सभी देशवासियों को इसके लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ आज वो बेग्ञानिक वैक्सिन रिसर्ट से जुड़े अनेकों लोग विशेस रुप से प्रसंसा के हकदार हैं जो बीते कई महिनों से कोरोना के खिलाप वैक्सिन बनाने में जूटे थे दिन राज जूटे थे ना उन्होंने त्योहार देखा है ना उन्होंने दिन देखा है ना उन्होंने रात देखी है आम तोर पर एक वैक्सिन बनाने में बरसों लग जाते हैं लेकिन इतने कम समय में एक नहीं दो दो मेड इन इंडिया वैक्सिन तयार हुई है इतना ही नहीं कई और वैक्सिन पर भी काम तेज गती से चल रहा है ये भारत के सामर्थ, भारत की वैज्यानिक दक्षता, भारत के टैलेंड का जीता जाकता सबूत है ऐसी ही उपलब्दियों के लिए राष्ट कभी राम धारिशी दिनकर जी ने कहां था मानव, मानव जब जोड लगाता है पत्थर पानी बन जाता है भाय और भेनों, भारत का टीका करान अभियान बहुत ही मानविय और महत्वपूर सिधानतों पर आधारित है जिसे सबसे ज़्यादा जरूरी है उसे सबसे पहले कोरोना का टीका लगेगा जिसे कोरोना संक्रमन का रिक्स्क सबसे ज़्यादा है उसे पहले टीका लगेगा जो हमारे डॉक्टर्स हैं, नर्सेश हैं, अस्पताल में सफाई कर्मी हैं, मेडिकल, पेरा मेडिकल स्टाफ हैं, वो कॉरोना की वैक्सीन के सबसे पहले हमादा हैं, जाहे वो सरकारी अस्पताल में हो, या फिर प्राइवेट में, सभी को ये वैक्सीन प्राफिक्ता पर लगेगी, इसके बाद उन लोगों को टिका लगाया जाएगा, जिन पर जरूरी सेवाओं और देश की रक्षा या कानूर ववस्ता की जिम्मेदारी है, जैसे हमारे सुरक्षा बल हो गए, पुलीस कर्मी हो गए, फायर ब्रिगेड के लोग हो गए, सफाई कर्मचारी हो गए, इन सभी को ये वैक्सीन प्राफिक्ता पर लगेगी, पहले भी कहा है, चाहे वो सरकारी हो या फिर प्राइवेट, सभी को ये वैक्सीनेशन का खर्च भारत सरकार बारा उठाया जाएगा, साथियों, इस टीका करण अभियान की पुक्ता तयायों के लिए, राज्य सरकारों के सहयोग से, देश के कोने कोने में, ट्राइल्स किये गए हैं, ड्राइ रंस हुए हैं, विशेश तोर पर बनाये गए कोविन डिजिटल प्लेटफॉर्म में, टीका करण के लिए, रेजिस्ट्रेशन से लेकर, ट्रेकिंग तक की व्यवस्ता है, आपको पहला टीका लगने के बाद, दूसरी डोज कब लगेगी, इसकी जानकरी भी आपके फोन पर दी जाएगी, और मैं सभी देश बास्यों को ये बात फिर याद दिलाना चाहता हूं, कि कोरोना वेक्सिन की दो डोज लगनी बहुत जरूरी है, एक डोज ले लिया और फिर भूल गए, ऐस्या गलती मत करना, और जैसा एक्सपर्ट कह रहे हैं, पहली और दूसरी डोज के बीच, लगभग एक महने का अंतराल भी रखा जाएगा, आपको ये भी याद रखना है, कि दूसरी डोज लगाने के दो हपते बाद ही, आपके शरीर में कोरोना के विरूद जरूरी शक्ति विक्सित हो पाएगी, इसलिए टीका लगते ही, आप असाउधानी बरतने लगें, मास निकाल कर रख दें, दोगज की दूरी भूल जाएं, ये सब मत करिएगा, मैं प्रासना करता हूँ, मत करिएगा, और मैं आपको एक और चीज बहुत आग्रस से कहना चाहता हूँ, जिस तरह धैरिये के साथ, आपने कोरोना का मुकाबला किया, वैसे ही धैरिया, अब वेक्सिनेशन के समय भी दिखाना है, साथियों, इतिहास में, इस प्रकार का, और इतने बड़े स्तर का टिका करना भ्यान, पहले कभी नहीं चलाया गया है, ये भ्यान कितना बड़ा है, इसका अंदाज, आप सिर्फ पहले चरण से ही लगा सकते हैं, दुनिया के सो से भी ज़्यादा ऐसे देश हैं, जिनकी संख्या तीन करोर से कम है, और भारत वेक्सिनेशन के अपने पहले चरण में ही, तीन करोर लोगों का टिका करन कर रहा है, दूसरे चरण में हमें इसको तीन करोर की संख्या तक ले जाना है, जो बुजूर्ग है, जो गंभीर बिमारी से ग्रस्त हैं, उन्हें वो अगले चरण वाले चरण में टिका लगेगा, आप कल्पना कर सकते हैं, तीन करोर की आबादी से उपर के दुनिया के सिरफ तीन ही देश हैं, खुद भारत, चीन और अमेरिका, और कोई भी देश ऐसा नहीं है, जिन की आबादी इन से जड़ा हो, इसलिए भारत का टिका करन अभ्यान, इतना बड़ा है, और इसलिए यह भ्यान भारत के सामर्थ को दिखाता है, और मैं देश वाजियों को एक और बात कहना चाहता हूँ, हमारे वेज्ञानिक, हमारे एक्सपर्स, जब दोनों मेड इन इंडिया वैक्सीन की सुरक्षा और प्रभाव को, लेकर आस्वस्त हुए, तभी उन्होंने इसके इमर्जेंसी उप्योग की अनुमती दी है, इसलिए देश वाजियों को किसी भी तह के प्रपेगंडा अफ़ाएं दूस प्रचार से बच कर रहना है, साथियों, भारत के वैक्सीन वैज्ञानिक, हमारा मेडिकल सिस्टिम, भारत की प्रक्रिया की पूरे विश्व में, बहुत विश्वस नेता है, और पहले से हैं, हमने विश्वास अपने ट्रेक रिकॉर्ड से हासिल किया है, मैं प्यारे देश वाजियों, हर हिंदुस्तान इस बात का गर्ब करेगा, कि दुनिया भर के करीब साथ प्रतिशत बच्चों को, जो जीवन रक्षक ठीके लगते हैं, वो भारत में ही बनते हैं, भारत की सक्त वैज्वानिक पक्रियाओं से ही होकर के गुजरते हैं, भारत के वैज्वानिकों को, और वैक्सिन से जुड़ी हमारी विश्वस अग्यता पर, दुनिया का इविश्वास मेड इन इन्डिया कोरोना वैक्सिन में और मजबुद होने वाला है, इसकी कुछ और खास बाते हैं, जो आज मैं देश्वास्यों को जुरूर बताना चाहता हूँ, ये भारतिये वैक्सिन विदेशी वैक्सिनों की तुन्ना में बहुत सस्ती हैं, और इनका उप्योग भी उतना ही आसान है, विदेश में तो कुछ वैक्सिन ऐसी है, जिसकी एक डोज पाँच हजार रुपिया तक में हैं, और जिसे माइनस सेवन्टी डिग्री तापमान में फ्रीज में रखना होता है, माइनस सेवन्टी डिग्री, वहीं भारत की वैक्सिन ऐसी तक्रीक पर बनाई गयी हैं, जो भारत में बरसों से ट्राइड और टेस्टेड है, इए वैक्सिन स्टोरेज से लेकर ट्रांसपोर्स्टेशन तक भारतिय स्थितियों और परिस्थितियों के अनुकूल है, यही व्यक्षिन अब भारत को कॉरोना के खिलाब लड़ाई में निननायक जीत दिलाएगी साथियो कॉरोना से हमारी लड़ाई आत्म विस्वास और आत्म दिर्भरता की रही है इस मुश्किल लड़ाई से लड़ने के लिए हम अपने आत्म विस्वास को कमजोर नहीं पढ़ने देंगे यह प्राण हर भारतीय में दिखाई दिया है संक्रट कितना ही बड़ा क्यों नहों देश वास्चोंने कभी आत्म विस्वास खोया नहीं जब भारत में कोरोना पहुचा तब देश में कोरोना टेस्टिंग की एक ही लेप थी हमने अपने सामर्थ पर विस्वास रखा और आज तेईसों से ज़्यादा लेप्स का नेटवर्क हमारे पास है शरुवात में हम मास्क पीपीई कीट टेस्टिंग कीट्स वेंटी लेटर्स जैसे जरूरी सामान के लिए भी विदोशों पर निर्भर थे आज इन सभी सामानों के निर्मार में हम आत्म निर्भर हो गए हैं और इनका निर्याद भी कर रहे हैं आत्म विश्वास और आत्म निर्भरता की इसी ताकत को हमें टीका करण के इस दोर में भी ससक्त कर रहा है साथियों महान तेलुगु कभी स्री गुराजाडा अप्पाराव गुराजाडा अप्पाराव ने कहां था सौंत लाभं कौंत मानुकु पवरु गुवाडि की तोडु पाडवोय देश मंटे मट्टी कादोई देश मंटे मनुष लोय यानि हम दूसरों के काम आएं ये निश्वार्थ भाव हमारे भीतर रहना चाहिए राष्ट सिर्फ मिट्टी पानी कंकड पत्तर से नहीं बनता बलकि राष्ट का अर्थ होता है हमारे लोग कौरोना के विरूद लड़ाई को संपुर्ण देश ने इसी भावना के साथ लड़ा है आज जब हम बीते साल को देखते हैं तो एक व्यक्ती के रूप में एक परिवार के रूप में एक रास के रूप में हमने बहुत कुछ सीखा है बहुत कुछ देखा है जाना है समझा है आज भारत जब अपना टी काकरन भ्यान शुरू कर रहा है तो मैं उन दिनों को भी याद कर रहा हूँ कोरोना संकड का वो दौर जब हर कोई चाहता क्या कि कुछ करें लेकिन उसको उतने रास्ते नहीं सुचते थे सामान्य तोर पर बिमारी में पूरा परिवार बिमार व्यक्ति की देखभाल के लिए जुड जाता है लेकिन इस बिमारी ने तो बिमार को ही अकेला कर दिया अनेकों जगह पर छोटे छोटे बिमार बच्चों को मा से दूर रहना पड़ा मा परेशान रहती थी मा रोती थी लेकिन चा कर भी कुछ कर नहीं पाती थी बच्चे को अपनी गोद में नहीं ले पाती थी कहीं बुजुर्ग पिता अस्पतान में अकेले अपनी बीमारी से संगर्ष करने को मजबूर थे संगर्ष कर भी उसके पास नहीं जा पाती थी जो हमें छोड़ कर चले गए उनको परंपरा के मुताबिक वो बिदाई भी नहीं मिल सकी जिसके वो हकदार थे जितना हम उस समय के बारे में सोते हैं मन सिहर जाता है उदावास हो जाता है लेकिन साथियों संकर के उसी समय में निराशा के उसी बातावर में कोई आशा का भी संचार कर रहा था हमें बचाने के लिए अपने प्रारों को संकर में डाल रहा था हमारे डॉक्टर नर्स परामेडिकल स्टाप एम्विलेज ड्राइवर आशा वर्कर सभाई कर्वचारी पुलिस के साथ है और दूसरे फ्रंट लाइन वर्कर्स उन्होंने मानवता के प्रती अपने दाइत्व को प्रात विक्ता दी इनमें से अधिकाश तब अपने बच्चों अपने परिवार से दूर रहे कई कई दिन तक घर नहीं गए सैंक्रों साथी ऐसे भी है जो कभी गर वापस लोटी नहीं आ पाए उन्होंने एक एक जीवन को बचाने के लिए अपना जीवन आहुत कर दिया इसलिए आज कोरोना का पहला टीका स्वास्त सेवा से जुड़े लोगों को लगा कर एक तरह से समाच अपना रून चुका रहा है यह टीका उन सभी साथियों के प्रती कृतग्य राष्ट की आदरांजली भी है भाई यो और बहनों मानव इतिहास में अनेक विपनाय आई महमारी आई बीशन यूत हुए लेकिन कोरोना जैसी चुनवती की किसी ने कलपना नहीं की थी यह के ऐसी महमारी थी ऐसे हालात में दुनिया के बड़े बड़े एक्सपर्ट्स भारत को लेकर तमाम आशंकाएं जता रहे थे लेकिन साथियों भारत की जीज़ बहुत बड़ी आबादी को हमारी कमजोरी बताए जा रहा था उसको ही हमने अपनी ताकत बना दिया भारत ने संबेदन सेंता और सहवागीता को लड़ाई का आधार बढाया भारत ने 2400 घंटे सतक रहते हुए हर गटना कर नजर रखते हुए सही समय पर सही फैसले लिए तीस जनवरी को भारत में कोरोना का पहला मामला मिला लेकिन इसके दो सब्ता से भी पहले भारत एक हाई लेवल कमिटी बना चुका था पिछले साल आज का ही दिन था जब हमने बाकैदा सर्वेलान सुरू कर दिया था सत्रा जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वो तारिक थी जब भारत ने अपनी पहली एड़वाईजरी जारी कर दी थी भारत दुनिया के उन पहले देशों में से था जिसने अपने एरपोर्ट्स पर यात्रियों की स्क्रीनिंग शुरू कर दी थी साथियों कोरोना के खिलाब लड़ाई में भारत ने जैसी इच्छा शक्ति दिखाई है जो सांस दिखाया है जो सामोहिक शक्ति का परिचे करवाया है वो आने वाली अनेट पीडियों के लिए प्रेणा का काम करेगा याद कीजिए जनता करव्यों कोरोना के विरूत हमारे समाज के सैयम और अनुसाचन का भी परिक्षन था जिसमें हर देश वासी सफल हुआ जनता करव्यों ने देश को मनोवेज्यानिक रुप से लौकडाउन के लिए तयार गिया हमने ताली थाली और दिया ज़ला कर देश के आत्म विश्वास को उचा रखा साथियों कोरणा जैसे अंजान दुश्वन जिसके एक्षन रियक्षन को बड़े बड़े सामर्थमान देश नहीं भाप पा रहे थे उसके आक्रमन उसके संक्रमन को रोकने का सबसे प्रभावी तरीका ही यही था कि जो जहां है वो वही रहे इसलिए देश में लॉकडाउन का फैसला भी किया गया यह नेरे आसान नहीं था इतनी बड़ी आबादी को घर के अंदर रखना असंबाव है इसका हम ऐसास था और यहां तो देश में सब कुछ बंद होने जा रहा था लोकडाउन होने जा रहा था इसका लोगों की रोजी रोटी पर क्या प्रभाव पड़ेगा अर्थ व्यवस्ता पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसका आकलन भी हमारे सामने था लेकिन देश ने जान है तो जहान है के मंतर पर चलते हुए प्रतिक भारतिय का जीवन बचाने को सरवोच प्राठ्विक ता दी और हम सभी ने ये देखा है कि कैसे तुनंत ही पुरा देश पुरा समाज इस भावना के साथ खड़ा हो गया अनेकों बार छोटी छोटी लेकिन महत्वपन चीजों की जानकारी देने के लिए मैंने भी अनेक बार देश वासियों के साथ सीधा समबात किया एक तरफ जहां गरीबों को मुप्त भोजन की ववत्ता की गई तो वहीं दूद, सब्जी, राशन, गैस, दवा ऐसी जरूरी चीजों की सुचारू आपुरती सुनिसित की गई देश में ववस्ताएं ठीक से चले, इसके लिए गरमनतावे ने ट्वेंटी फॉर बाई सेवन कंट्रोल डूम सुरू किया, जिस पर हजारों कॉल्स का जवाब दिया गया, लोगों को समाधान दिया गया, साथ क्यों कॉरोना के विरूत इस लड़ाई में हमने कदम कदम पर दुनिया के सामने उदाहरन प्रस्तुत किया है, ऐसे समय में, जब कुछ देशों ने अपने नागरिकों को चीन में बढ़ते करोना के बीच छोड़ दिया था, तब भारत चीन में फसे हर भारतियों को वापस लेकर आया, और सिर्भ भारत के ही नहीं, हम कई दूसरे देशों के नागरिकों को भी वहाँ से वापस निकाल करके लाए, कुरुना काल में बंदे भारत मिशन के तहत, 35 लाग से जादा भारतियों को विदेशों से भारत लाया गया, मुझे आद है, एक देश में जब भारतियों को टेस्ट करने के लिए मशीना कम पढ़ रही थी, तो भारत ने पूरी टेस्टिंग लैब यहां से वहाँ भेज करके उसको वहाँ सजाया लगाया, ताकि वहाँ से भारत आ रहे लोगों को टेस्टिंग की दिक्कत ना हो, साथियों, भारत ने इस महामारी से जिस प्रकार से मुकाबला किया, उसका लोहा आज पुरी दुनिया मान रही है, केंद्रो और राज्य सरकारे, स्थानिय निकाएं, हर सरकारी संस्थान, सामाजिक संस्थाएं, कैसे एक जुट होकर बहतर काम कर सकते हैं, ये उदाहरन भी भारत ने दुनिया के सामने रखा, इसरों, डियार्यों, फोच से लेकर, किसानों और स्रमिकों तक, सभी एक संकर्प के साथ, कैसे काम कर सकते हैं, ये भारत ने दिखाया है, दोगज की दुरी और मास्क है जरूरी, उस पर फोकस करने वालों में भी भारत अग्रणी देशों में रहा, भाई और बहनों, आज इनी सब प्रयासों का परणाम है, कि भारत में कोरोना से होने वाली मृत्यू की दर कम है, और ठीक होने वालों की दर बहुत अधीक है, देश के कई जीले ऐसे हैं, जहां एक भी व्यक्ति को हमें कोरोना की वज़े से खोना नहीं पड़ा, इन जीलों में हर व्यक्ति कोरोना से ठीक होने के बाद अपने घर पहुँचा है, बहुत से जिले ऐसे भी हैं, जहां बीते दो सप्ता से कोरोना संक्रमन का एक भी केस नहीं आया है, जहां तक की लॉक्डाउन के से प्रभावित अर्थे वबस्ता की रीकवरी में भी भारत दुनिया में आगे निकल रहा है, भारत उन गीने चुने देशों में हैं, जिसने मुश्किल के बावजुद दुनिया के एक सो पचास से जादा देशों में जरूरी दवाएं और जरूरी मेडिकल सहायता पहुँचाई, पैरासिटमल हो, हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन हो, टेट्रिंग से जुड़ा सामान हो, भारत ने दूसरे देश के लोगों को भी बचाने की हर संभव कोशिश की, आज जब हम अपनी व्यक्षिन बना ली हैं, तब भी भारत की तरफ दुनिया आशाव और उमीद की नजरों से देख रही हैं, हमारा टीका का नभ्यान जैसे जैसे आगे बढ़ेगा, दुनिया के अनेक देशों को हमारे अनुभव का लाब मिलेगा, भारत की व्यक्षिन हमारी उत्पादन छमता, पूरी मानवता के हित में काम आए, ये हमारी प्रतिबद्दता है, भाई और भेनों, ये टीका करन भ्यान अभी लंबा चलेगा, हमें जन जन के जीवन को बचाने में योगदान देने का मोका मिला है, और इसलिए इस अभियान से जुड़ी प्रक्रिया को, उस प्रक्रिया का हिस्सा बनने के लिए भी देश में वोलेंटियर आगे आ रहे हैं, मैं उनका स्वागत करता हूँ, और भी अधिक वोलेंटियर्स के हो, मैं अपना समय सिवाकारे में जोड़ने के लिए जरूर आगरह करूँगा, हाँ, जैसा मैंने पहले कहा, मास, दोगज की दूरी और साफ सफाई, ये टीके के दौरान भी और बाद में भी जरूरी रहेंगे, टीका लग गया, तो आज का आर्थ ये नहीं, कि आप करोना से बचाव के दूसरे तरीके छोड़ दें, अब हमें नया प्रौन लेना है, दवाई भी, कड़ाई भी, दवाई भी, कड़ाई भी, आप सभी स्वस्त रहें, इसी कामना के साथ, इस टीका करन भीयान के लिए, पूरे देश को बहुत-पहुत शुप कामना है देता हूँ, देश के भैज्यानिकों का, रिसर्चर्स का, लेब में जुड़े हुए सब लोगों का, जुन्होंने पूरे साल एक रुशी की तरह अपनी लेब में जीवन खपा दिया, और ये वैक्सिन देश और मानुता को दी है, मैं उनको भी विशेश रुप से अभिनंदन करता हूँ, उनका अभार व्यक्त करता हूँ, मेरी आप सब को बहुत-बहुत शुप कामना है, आप जल्दस इसका लाब उठाएं, आप भी स्वस्त रहें, आपका परिवार भी स्वस्त रहें, पुरी मानवजात इस संकट की गड़ी से बाहर निकले, और स्वस्त रहें, हम सब को प्राप्त हों, इसी एक कामना के साथ, आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद. आप श्रवए भवन तो सुखिनाह, सर्वे संतो मिरा मया, सर्वे भवन तो सुखिनाह, सर्वे संतो मिरा मया. सर्बे भवन्तो सुखिनाः, सर्बे संतो निरा मया सर्वे भवन तू सुखिना सर्वे संतू निरा मया सर्वे भवन तू सुखिना सर्वे संतू निरा मया सर्वे भवन तू सुखिना सर्वे संतू निरा मया 사Everyone Whoo सेर्वे संतू निरा वाक स्वे स्वे निर्ण साव निरा चाहे संतू निरा